नमस्कार, मेरा नाम है सुमित सिंह मेहता, हाजिर हूँ आपके सामने एक और नया लेक्चर लेके। आज के इस लेक्चर में हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं और उस टॉपिक का नाम है significant figure, या कभी-कभी हम इसको significant digit भी बोल देते हैं। अब ये क्या होता है, जैसे हम सब लोग क्या करते हैं, अपनी डेली लाइफ में मेजरमेंट करते हैं। जैसे हम दुकान में गए और दुकानदार ने क्या किया, हमको चीनी तोल कर दी और उसने कहा, दुकानदार ने जो उसके पास आगे क्या लगा होता है, तराजू लगा होता है, उसमें इस तरीके से स्क्रीन होती है, स्क्रीन में लिख के आया कि जो चीनी का वेट है, डब्ल्यू मास है या वेट है, this is equal to 1.3, कितना निकल के आया, या फिर 1.32 केजी निकल के आया। ये क्या है हमारे पास, वेट है। किसका वेट है, चीनी का वेट है, जो दुकानदार ने क्या करी, तोली ना। अब इस मेजरमेंट में हमारे पास क्या है, डिजिट है, एक डिजिट ये है, एक ये है और एक ये है। यहाँ पर इन डिजिट को ही हम क्या बोलते हैं, significant digit बोलते हैं। इसमें भी जो मेरे पास 1 और 3 है, ये कैसी हैं, फिक्स हैं, ये चेंज नहीं हो रही हैं। लेकिन ये जो मेरे पास 2 है ये चेंज हो सकती है। कहने का मतलब ये 1.33 भी हो सकता है और 1.31 भी हो सकता है। यानी ये जो डिजिट है पहले की 2 है, ये कैसी है, सर्टेन है, और ये कैसी है, अनसर्टेन है। और certain digit plus uncertain digit is equal to significant digit. तो यहाँ पर कितनी significant digit है, आंसर है यहाँ पर हमारे पास 3 significant digit है। एक और एग्जाम्पल समझे, मैंने क्या किया, मान लिया ये मेरा क्या है, एक व्हाइट बोर्ड है और मैंने इस व्हाइट बोर्ड की लेंथ को क्या किया, नापा। और जब मैंने इस व्हाइट बोर्ड की लेंथ को नापा तो जो आंसर निकल के आया, लेट अस से वो कितना निकल के आया, 2.3 मीटर निकल के आया। कितना निकल के आया, लगभग 2.3 मीटर निकल के आया। लेकिन जब दूसरी बार मैंने नापा तो ये 2.4 निकल के आया। एक बार कितना निकल गया, 2.3, अगली बार कितना निकल के आया, 2.4, और अगली बार कितना निकल के आया, 2.2 निकल के आया। अब यहाँ पर मेरे को क्या दिख रहा है, ये जो क्वांटिटी, सॉरी ये जो डिजिट है 222, ये क्या है, फिक्स है, ठीक है, यहाँ बोलते हैं सर्टेन है। लेकिन ये जो डिजिट है ये क्या है, अनसर्टेन है। और certain digit plus uncertain digit is equal to significant digit, या कभी-कभी हम इसको significant figure भी बोल देते हैं। तो इस मेजरमेंट के अंदर, या बोलते हैं इस बोर्ड के मेजरमेंट के अंदर जो मेरे पास सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं वो कितने हैं, 2 हैं। एक यहाँ पर 2 है, दूसरा कितना है, 3 है। एंड तो we can say the total number of significant figure are 2। तो यहाँ पर कितने हैं, 2 है। नाउ अब किसी भी मेजरमेंट में significant figure को काउंट करने के लिए कुछ क्या होते हैं, रूल होते हैं। जो रूल मैंने यहाँ पर लिख दिए हैं, आप कुछ, आप इनको याद कर सकते हैं, या फिर आप लेकिन जैसे जैसे प्रैक्टिस करोगे, आप जब भी कैलकुलेशन करोगे और हर कैलकुलेशन के बाद अगर आप significant figure को काउंट करने की कोशिश करोगे तब ये, ये रूल आपको क्या हो जाएंगे, कंठस्थ याद हो जाएंगे। लेकिन अभी क्या है, शुरुआती दौर है, तो आपको इन रूलों को क्या करना पड़ेगा, इस तरीके से लिख के समझना पड़ेगा, ठीक है। तो एक एक रूल को लेते हैं और एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं। देखो पहला रूल क्या बोल रहा है, ये देखो, common rule for counting significant figure.
पहला रूल देखो, पहला रूल है all non zero digits are significant. जितने भी नॉन जीरो डिजिट होते हैं वो सारी कैसी होती हैं, सिग्निफिकेंट होती हैं। मान लिया मैंने कोई मेजरमेंट किया, उस मेजरमेंट की वैल्यू कितनी निकल के आई, 234 मीटर निकल के आई, या फिर x equal to two one five eight sorry five one metre निकल के आई। कोई भी एक मेजरमेंट है या लेंथ का मेजरमेंट है, उसकी वैल्यू कितनी निकल के आई, 1234 मीटर या फिर two one five four five one metre निकल के आई। तो यहाँ पर सारे जितने भी डिजिट हैं वो कैसी हैं, नॉन जीरो है। इसका मतलब इस फर्स्ट मेजरमेंट, मेजरमेंट में जो significant digit है वो कितने हैं, 4 है, और यहाँ पर भी जो significant digit है वो कितनी है, 4 है। ठीक है, समझ में आई बात। तो इस तरीके से ये क्या हो गया, हमारा रूल नंबर 1 हो गया। अब रूल नंबर 2 क्या होता है, all zeros occurring in between two non-zero digits are significant no matter where the decimal point is। देखो फॉर एग्जांपल अगर मैं ये बोलूं, दूसरे वाले रूल को देखो क्या बोल रहा है, अगर मेरे पास कोई डिजिट है, कोई मेरे पास मेजरमेंट है, माना मेजरमेंट क्या है मेरे पास x equal to one point zero zero two, ये मेरे पास क्या है, एक मेजरमेंट है। माना मैंने लेंथ मेजर करी और आंसर कितना आया, 1.002 आया। अब यहाँ पर ये नॉन जीरो है, ये नॉन जीरो है, तो रूल नंबर 1 के अकॉर्डिंग ये और ये दोनों क्या होंगे, सिग्निफिकेंट होंगे। लेकिन ये जो जीरो है ये सिग्निफिकेंट है या नहीं है, आंसर है ये जीरोज भी क्या है, सिग्निफिकेंट है। क्यों? क्योंकि ये दो नॉन जीरो नंबर्स के बीच में आ रहे हैं। ठीक है, आई बात समझ में, क्या बोला, all zeros occurring between two non zero digits are significant no matter where the decimal point is. Decimal point कहाँ है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। आप ये लिखो या फिर 10.02 मीटर लिखो, दोनों में जो नंबर ऑफ significant digit होगा वो कितना होगा, हमारा 4 ही होगा। क्यों? ये सिग्निफिकेंट है, ये सिग्निफिकेंट है, और ये दो जीरो दो नॉन जीरो नंबर के बीच में आ रहे हैं, तो ये भी क्या होंगे, सिग्निफिकेंट होंगे। तो total number of significant figure कितना हो गया, 4 हो गया। सिमिलरली यहाँ पर भी total number of significant figure कितना हो गया, 4 हो गया। यहाँ पर मैंने एग्जांपल लिखा है, जैसे यहाँ पर total number of significant figure कितना हो जाएगा, 1007, यानी 4 हो जाएगा। अब जीरो जीरो दो नॉन जीरो नंबर के बीच में आ रखे हैं, तब दोनों क्या हैं, सिग्निफिकेंट है। ठीक है, और यहाँ पर भी क्या होगा, अगेन एक 1 है, एक, एक दो तीन चार पाँच, तो यहाँ पर कितने नंबर ऑफ significant figure हो गए, 5 significant figure हो गए। ठीक है, ये बात समझ में आई। अब बढ़ते कहाँ की ओर, हमारे रूल नंबर 3 की ओर। तो रूल नंबर 3 क्या है, एक बार देखो क्या बोल रहा है, if the number is less than 1, अगर नंबर क्या हो, एक से छोटा हो, ठीक है, ये बात समझ में आ गई। Then the zeros on right of decimal point, जो जीरोज होंगे जो कहाँ होंगे, डेसिमल पॉइंट के राइट में होंगे। Zeros on right of decimal point and left of first non digit, first non digit are not significant, first non zero digit होगा, ठीक है। क्या होगा यहाँ पर, फर्स्ट नॉन जीरो डिजिट। देखो क्या कहना चाह रहा हूँ, एक बार समझते हैं इसको, सॉरी देखो क्या समझना चाह क्या <clears throat> माना ये क्या है, एक सिग्निफिकेंट, एक यहाँ पर कोई मेजरमेंट है, ठीक है। मैंने क्या किया, कोई मेजरमेंट किया, x इक्वल टू कितना है, पॉइंट जीरो जीरो फाइव सेवन और जीरो फोर है, ठीक है। ये क्या है, एक यहाँ पर मेजरमेंट है। अब इस मेजरमेंट में अब ये तो क्या है, नॉन जीरो है, यानी फाइव सेवन और फोर कैसे नॉन जीरो है, इसका मतलब ये क्या होंगे, सिग्निफिकेंट होंगे। लेकिन ये जो जीरोज हैं, ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो और ये जीरो, ये सिग्निफिकेंट होंगे या नहीं होंगे, इन पर क्या होती है, कुछ शर्त लागू होती है। जैसे रूल नंबर टू से हम जानते हैं ये वाला जो जीरो है ये क्या होगा, हमारा significant figure होगा, क्योंकि ये दो नॉन डिजिट नंबर के बीच में आ रखा है, तो इसकी कहानी तो सॉल्व होगी कि हाँ ये वाला जीरो जो है वो क्या है, हमारा significant figure है या बोलते हैं significant digit है। लेकिन अब बात करते हैं किसकी, इन जीरोज की। तो इन जीरोज के बारे में क्या कहता है कि the zeros on the right of decimal point, ये मेरे पास क्या है, डेसिमल पॉइंट है, और इसके राइट में जो डेसिमल पॉइंट होगा, और फिर क्या बोल रहा है, decimal point and left of first non zero digits are not significant. यानी ये क्या है, this is first non zero digit, और ये क्या है इसके लेफ्ट में, यानी ये दो भी क्या होंगे, नॉन सिग्निफिकेंट डिजिट होंगे, यानी ये भी क्या होंगे, significant digit नहीं होंगे। तो ये जीरो और ये जीरो, ये जो तीन जीरो यहाँ पर लगे हुए हैं, जो एक डेसिमल के इधर है और एक जो डेसिमल के दो जो डेसिमल के इधर है, यहाँ बोलते हैं ये जो फर्स्ट नॉन जीरो नंबर है उसके जो कहाँ है, ऐसे लेफ्ट में है, ये क्या होंगे हमारे नॉन significant digit होंगे, ठीक है। एक एग्जांपल तो और समझते हैं। माना मेरे पास x इक्वल टू कितना है, point zero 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 one two zero zero five, ये मेरे पास क्या है, कोई एक नंबर है। तो इसमें देखो ये दो जीरो है, ये सिग्निफिकेंट होंगे, ये सिग्निफिकेंट, ये सिग्निफिकेंट, लेकिन ये जो जीरो है, ये वाला जीरो और ये वाला जीरो, ये क्या होंगे हमारे नॉन सिग्निफिकेंट होंगे। तो यहाँ पर नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट नंबर कितना हो गया, एक दो तीन चार पाँच, कितने हो गए, पाँच हो गए। इस केस में कितना हो जाएगा, एक दो तीन चार, कितने हो जाएंगे, चार हो जाएंगे। और जो रूल नंबर थ्री है किसके लिए है, जब नंबर क्या होगा, लेस देन वन होगा। लेकिन अगर कंडीशन ये हो जाए one point zero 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 one two zero zero five, अब यहाँ पर ये जीरोस भी क्या हो जाएंगे, सिग्निफिकेंट नंबर हो जाएंगे, ठीक है, यहाँ पे significant digit हो जाएंगे। तो अभी कितने होंगे significant digit, one two three four five six seven eight nine, तो अभी कितने हो गए, नाइन हो गए, ठीक है। ये बात समझ में आई आपको। तो रूल नंबर थ्री किसके लिए था, when number is less than one, okay. अब आगे बढ़े, अब बात करते हैं किसकी, रूल नंबर फोर की बात करते हैं। क्या बोल रहा है रूल नंबर फोर, एक बार देखो इसको।
In a number within a decimal point, in a number with sorry in a number without a decimal point the terminal और trailing zeros are not significant. यानी टर्मिनल यानी जिससे शुरुआत होती है, टेलिंग यानी जिससे खत्म होता है। माना मेरे पास कोई एक नंबर है x equal to three two one zero zero, तो यहाँ पर ये जो नंबर है ये कैसे हैं, टेलिंग नंबर है, उससे टेलिंग जीरोज है। Then these trailing zeros are non significant. ये कैसे होंगे, नॉन सिग्निफिकेंट होंगे। लेकिन कंडीशन क्या है, जो मेरे पास नंबर होना चाहिए वो कैसा होना चाहिए, डेसिमल विदाउट डेसिमल होना चाहिए, यानी कोई भी वहां पर डेसिमल नहीं होना चाहिए, ठीक है। जब तक डेसिमल नहीं है then these two zeros are non significant figure. जैसे ऐसे भी बोल सकता हूं, अगर मैं three sorry zero three two one ये लिखूं तो अगेन ये जो जीरो है इससे क्या हो रही है, नंबर की शुरुआत हो रही है, यानी ये क्या है मेरे पास टर्मिनल है। तो यहां पर क्या होगा, ये जो जीरो होगा अगेन वो कैसा होगा मेरा, नॉन सिग्निफिकेंट होगा। तो इस केस में नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट नंबर कितने हो गए, डिजिट कितने हो गए, तीन हो गए, और इस केस में भी कितने हो गए हमारे, तीन हो गए, ठीक है। क्लियर होगी बात, ओके। तो this is our rule number four. Rule number five क्या है, however in a number with decimal, इसका ऊपर रहा है, ठीक है, मतलब इसको काउंटर कर रहा है। However in a number with decimal points the trailing zeros are significant. लेकिन अगर मेरे पास क्या हो, यही चीज जो मैंने ये नंबर लिखा हुआ है यहाँ पर, क्या three one three two one zero zero लिखा, अगर मैं इसको ऐसे लिख दूं x equal to three point one zero zero ऐसे लिख दूं, now then these number are significant, these zeros are significant figure. तब ये जीरो किसकी तरह कंसीडर होंगे, significant figure की तरह कंसीडर होंगे, ठीक है। तो यहां पर total number of significant figure कितना आ जाएगा, एक दो तीन चार पांच, कितने आ जाएंगे, पांच आ जाएंगे, ठीक है। अगर ये पॉइंट नहीं होता तो सिर्फ कितने थे, तीन थे। अब पॉइंट लग गया तो पॉइंट लगते ही, डेसिमल लगते ही यहाँ पर जो ये जीरो है ये भी किसकी तरह ट्रीट होंगे, एज ए significant figure क्या होंगे, ट्रीट होंगे, ठीक है। समझ में आई बात। अब बात करते हैं किसकी, रूल नंबर सिक्स की। रूल नंबर सिक्स क्या, क्या कर रहा है, change in unit does not, does not change the number of significant figure, does not change आएगा, ठीक है, यहाँ पर does not change number of significant figure in measurement या significant digit इन मेजरमेंट। कहने का मतलब ये है कि अगर मैं ये बोल रहा हूँ मेरे पास कितना है, 1.2 मीटर है, तो ये significant figure कितना है मेरे पास, 2 है। इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, सेंटीमीटर में लिखूँ तो कितना हो जाएगा, 1.2 point two into ten to the power minus two centimetre. तो इसमें भी अगेन अब जो 10 की पावर में जो नंबर होता है उसको हम significant figure में उसका कोई रोल नहीं होता है, हम सिर्फ किसको देखते हैं, इस चीज़ को देखते हैं। तो सॉरी ये किसमें निकला, हाँ ये किसमें निकला, सेंटीमीटर में निकला। तो अगेन यहाँ पर total number of significant figure है वो कितने हैं, दो है। अगर मैं इसको किलोमीटर में चेंज करूंगा तो कितना आ जाएगा, ये सॉरी ये प्लस टू आएगा। हाँ, अगर मैं इसको किलोमीटर में चेंज करूंगा तो कितना आ जाएगा, ये one point two into ten to the power minus three kilometre आ जाएगा। तो अगेन यहाँ पर ये टेन, जो टेन की पावर में चीज़ें होती हैं वो significant figure में कोई भी रोल अदा नहीं करती हैं या फिर कंट्रीब्यूशन नहीं करती हैं। तो अगेन यहाँ पर जो significant figure है वो कितना है, टू है। ठीक है, तो यूनिट चेंज करने पर significant figure में कोई भी चेंज नहीं आता है। ओके, अब यहाँ पर जो लास्ट रूल है क्या बोल रहा है, the digit zero conventionally put on the left of a decimal from a number less than one is never significant. ठीक है, कहने का मतलब ये है कि अगर मैं ये बोल रहा हूँ कि मेरे पास पॉइंट टू थ्री है और हमारे घर में बोलते हैं बचपन में क्या बोलते थे, यहाँ पर क्या लगाओ, जीरो लगाओ, यहाँ मैं जीरो, एक जीरो लगाऊँ, दो जीरो लगाऊँ, तो ये दो जीरो है ये क्या करेंगे, significant figure में इनका कोई कंट्रीब्यूशन नहीं रहेगा, सिर्फ किनका रहेगा जो डेसिमल के कहाँ है, बाद में है। ठीक है, ये बात समझ में आई। तो this is our rule number seven. I hope आपको समझ में आया होगा। अब अगर रूल समझ में आ गए, देखो अब रूल जब हम बार बार क्या करेंगे, यूज करेंगे, तो फिर हमको इनको रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि कौन सा सिग्निफिकेंट होगा कौन सा सिग्निफिकेंट नहीं होगा। ठीक है, तो इस तरीके से हमें क्या करना पड़ेगा, इनको याद करना पड़ेगा। और एक्चुअल में हम अगर हम क्या करेंगे, बार बार इस चीज़ को मेमोराइज करेंगे या बोल सकते हैं बार बार हमारे सामने वो प्रॉब्लम आएगी, जैसे सॉल्यूशन निकला और उस सॉल्यूशन में हम क्या करना चाहें कि significant digit को फाइंड करना चाहें, हर सॉल्यूशन को फाइंड करने के बाद, तो फिर हमारे लिए क्या हो जाएगा, एक इजी टास्क हो जाएगा। ठीक ना, अब थोड़ा सा क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं और एक चीज़ के बारे में डिस्कस करते हैं, क्या, राउंडिंग ऑफ। कि राउंडिंग ऑफ क्या होता है। हिंट डालो इस तरीके से, rounding off, rounding off, rounding off क्या होता है। देखो हम राउंडिंग ऑफ नंबर्स का करते हैं, ठीक है, और आप लोगों ने बचपन में कैलकुलेशन की भी होगी। जैसे कभी-कभी होता क्या है, एक ऐसा नंबर आ रखा है जैसे वन पॉइंट नाइन वन एक ही नंबर है, और आपके दिमाग में ये आता होगा, दिमाग में ये चीज़ चलती होगी, या बोलते हैं आपके सर ने इसको आपको बोला होगा, आप इसको ये भी लिख सकते हो, क्या वन पॉइंट नाइन भी लिख सकते हो, वन पॉइंट नाइन वन लिखो या फिर वन पॉइंट नाइन लिखो, दोनों क्या हुई, सेम बात हुई। और इसको हम बोलते क्या हैं, rounding off to two significant figure. तो यहाँ पर कितने significant figure थे, तीन थे, और उसको मैंने क्या कर दिया, इस नंबर को राउंड ऑफ कर दिया, कहां तक, टू significant figure तक। इसे हम बोलेंगे क्या, इस प्रोसेस को rounding off, rounding off to two significant figure. हुआ नहीं हुआ, टू significant figure बोल देंगे। ठीक है, ये बात समझ में आई ना। अब देखो कुछ और एग्जांपल समझे। मान लिया मेरे पास कुछ ऐसा है one point two नाइन है। अब इसे हम किस तरीके से क्या करेंगे, राउंड ऑफ करेंगे। अब यहाँ पर क्वेश्चन आता है कि इस तरह को, इस चीज को यानी 1.29 इसे हम कैसे राउंड ऑफ करेंगे। यहाँ पर क्या होता है, एक रूल होता है, हमें क्या करना है उससे पहले यह समझना होगा कि राउंड ऑफ हमको कहाँ तक करना है। तो क्वेश्चन कुछ ऐसा है, राउंड ऑफ 1.29 है और क्या करना है इसको, round off to two significant digit, round off, round off to two significant digit, two significant digit, S D का मतलब significant digit. तो आंसर कितना आएगा, देखो रूल ये है, हमें क्या देखना है, टू significant digit तक देखना है, यानी एक ये है वन और ये क्या है मेरे पास टू है, फिर उसके बाद क्या है नाइन है। अगर जहाँ तक हमें राउंड ऑफ करना है और उसके बाद का जो नंबर है अगर वो पाँच से बड़ा हो, कहने का मतलब क्या है, हमको यहाँ तक करना है, ये वन हो गया और ये क्या हो गया टू हो गया, हमें यहाँ तक राउंड ऑफ करना है और उसके बाद का नंबर अगर पाँच से बड़ा हो, यानी यहाँ पर कितना है नाइन है, तो इसको, ये जो मेरे पास इसके ठीक पीछे का नंबर है, इसका क्या, इसको क्या करते हैं हम एक बढ़ा के लिख देंगे, यानी इसमें मैं क्या लिख सकता हूँ वन पॉइंट थ्री लिख सकता हूँ। ये बात समझ में आई। जैसे फॉर एग्जाम्पल एक और नंबर लूँ वन पॉइंट टू सेवन, ये मेरे पास क्या है एक नंबर है और मुझे क्या करना है rounding off to two significant digit, same चीज है। तो अगेन मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, देखो यहाँ तक मुझे क्या करना है राउंड ऑफ करना है, उसके बाद देखो ये क्या है सेवन है जो कि पाँच से बड़ा है, तो इसे मैं क्या लिख सकता हूँ वन पॉइंट थ्री लिख सकता हूँ। अब देखो अब यहाँ पर अगर कुछ ऐसा हो वन पॉइंट थ्री सिक्स हो, कितना हो वन पॉइंट थ्री सिक्स हो, तो rounding off to two significant digit, तो this will be equal to, देखो तीन यहाँ तक करना है और तीन के बाद क्या है छः है जो पाँच से बड़ा है, तो कितना आ जाएगा ये वन पॉइंट फोर आ जाएगा। ठीक है, अगर एक और एग्जांपल ले, जैसे one point, one point one four बोल दिया मैंने, कितना बोल दिया वन पॉइंट वन फोर बोल दिया। अब देखो अब सिचुएशन चेंज हो गई, अब जो यहाँ पर जहाँ तक हमको राउंडिंग ऑफ करना है यानी टू टू significant digit तक क्या करना था राउंड ऑफ करना था, तो यहाँ पर क्या है मेरे पास अब वन है और ये क्या है मेरे पास फोर है, यानी इसके ठीक बाद कितना है फोर है जो कि पाँच से क्या है छोटा है। अब जब ये पाँच से छोटा होगा ना तो हम इस पर कोई चेंज नहीं करेंगे, इसको ऐसे लिख देंगे यानी वन पॉइंट वन हो जाएगा, इस चार को हटा के वन पॉइंट वन लिख देंगे। ठीक है, और अगर ऐसा हो कुछ वन पॉइंट टू थ्री हो, then rounding off to two significant digit, तो this will be equal to कितना आ जाएगा बताओ, अब टू significant digit वन टू और ये मेरे पास थ्री है जो कि पाँच से छोटा है, तो this will be equal to one point two. तो इस तरीके से हम क्या करेंगे यहाँ पर राउंड ऑफ करेंगे। अब क्वेश्चन ये आता है यहाँ पर आपके दिमाग में आ रहा होगा, हमने पाँच को क्या किया एक एज ए रेफरेंस पॉइंट लिया, जैसे पाँच से बड़ा होगा तो नंबर एक बढ़ जाएगा और पाँच से छोटा होगा नंबर वही रहेगा, उसमें कोई चेंज नहीं आएगा। अब क्वेश्चन ये है कि अगर पाँच हो जाए तो, तो क्या करेंगे, अगर वहाँ पर क्या हो जाए पाँच हो जाए तो फिर क्या करेंगे। देखो क्या करेंगे, मान लिया कुछ ऐसी सिचुएशन है मेरे पास कि ऐसा कुछ है 1.35, ये है देखो क्या है मेरे पास 1.35 है। तो इसे कैसे करेंगे, उसके लिए मुझे क्या करना है, rounding off to two significant digit करना है। इसके लिए मुझे क्या देखना पड़ेगा कि इससे पहले 5 से पहले जो डिजिट है वो ऑड है या फिर इवन है। अगर वो नंबर ऑड होगा तो वो क्या कर जाएगा, उसमें एक ऐड हो जाएगा। ठीक है, कहने का मतलब ये है अभी जो 3 है वो क्या है मेरा ऑड है, तो 1.35 को अगर मैं क्या करूंगा, राउंड ऑफ करूंगा तो आंसर कितना आ जाएगा, 1.4 आ जाएगा। तो आंसर विल बी 1.4। क्यों आया 1.4? क्योंकि यहाँ पर जो 5 है वो मेरा कैसा है, एक मतलब 5 है और इससे ठीक पहले क्या है मेरा ऑड है, तो इससे इस यानी इसका मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पर, ये एक बढ़ जाएगा। तो ये क्या होता है हमारा एक रूल होता है। अगर ऐसी सिचुएशन ना होकर ऐसी सिचुएशन हो, कैसे, 1.45 हो, क्या हो, 1.45 हो, तो क्या होगा, अगर 1.45 हो तो यहां पर 4 को देखेंगे, 4 कैसा है, इवन है, तो यहां पर कोई चेंज नहीं होगा, वो वैसा ही आ जाएगा। यानी क्या आ जाएगा मेरे पास, this will be equal to 1.4 ही आ जाएगा। यानी 1.45 को क्या लिख सकता हूं मैं, 1.4 लिख सकता हूं, rounding off to two significant digit. तो इस तरीके से हम क्या करेंगे, यहां पर राउंडिंग ऑफ करेंगे, ठीक है।